नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों को NCERT book class twelfth Hindi karun ras किसे कहते हैं ये मैं आप लोगों को इस video में बताऊंगा, जो कि bord exam में पूछा जाता है। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे channel को subscribe करके बेल आइकन पर जरूर करें। दोस्तों, करुण रस बंधु विनाश, बंधु वियोग, द्रव्य नाश और प्रेमी की सदैव के लिए बिछड़ जाने से करुण रस उत्पन्न होता है। शोक नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के संयोग से करुण रस दशा को प्राप्त होता है। उदाहरण, क्यों छलक रहा दुख मेरा उषा की मृदु पलकों में, हाँ उलझ रहा सुख मेरा संध्या की धन अलकों में। स्पष्टीकरण, प्रस्तुत पद में कवि ने अपनी प्रेयसी के विरह में रुदन का वर्णन किया गया है। इसमें कवि के हृदय का शोक स्थायी भाव है। यहाँ प्रीतमा आलंबन है तथा प्रेमी कवि आश्रय है। कवि के हृदय के उद्गार अनुभाव है। अंधकार रूपी केशपाश तथा संध्या उद्दीपन है। असुरूपी प्रातःकालीन ओस की बूंदें संचारी भाव हैं। इस सबसे पुष्ट शोक नायक स्थायी भाव करुण रस की दशा को प्राप्त हुआ है। वियोग श्रृंगार तथा करुण रस में अंतर। वियोग श्रृंगार तथा करुण रस में मुख्य अंतर प्रियजन के वियोग का है। वियोग श्रृंगार में पिछड़े हुए प्रियजन से पुनः मिलन की आशा बनी रहती है, परंतु करुण रस में इस प्रकार के मिलन की कोई संभावना नहीं रहती। अगर आप लोगों को video acchi lage तो video को like करें, share करें, comment करें और next video के लिए channel को subscribe जरूर करें। Thank you for watching.